रमेश बिधूड़ी का जाना क्या कोई मदद कर पाएगा मनीष टोंक जिले में खासकर? और ये जो सिर्फ छह सीटों पर भारतीय जनता पार्टी सिमटी थी, इन छह सीटों में कितना इजाफा बीजेपी कर सकती है, कितना प्लस कर सकती है और कितना लूज congress कर सकती है?
देखिए, रमेश बिधूड़ी को एक गुर्जर एक बड़े नेता के तौर पर उतारा तो गया है, लेकिन सचिन पायलट की जो लोकप्रियता है वो कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा उस पर असर नहीं दिखाने वाला। दूसरी बात, मैं ये पूर्वी राजस्थान के लिए विशेष रूप से कहना चाहूँगा कि इसको हम कह सकते हैं कि सचिन पायलट का ये होम ग्राउंड है। अगर आप देखें तो पहली बार ऐसा हुआ है कि गुर्जर और मीणा दोनों ने एक साथ मिलकर वोट किया, वो सिर्फ सचिन पायलट की वजह से। दूसरी बात यह कि पूर्वी राजस्थान की वजह से ही congress सरकार में आई थी और पिछली बार जिस तरीके से सचिन पायलट ने पूर्वी राजस्थान में अपने लोगों को टिकट दिया और सचिन पायलट ने दौरे किए, उसकी वजह से पूरी तरीके से लगभग लगभग भरतपुर में तो क्लीन स्वीप हो गई थी बीजेपी। इस बार सचिन पायलट पूर्वी राजस्थान में नहीं गए। ईआरसीपी के लिए एक बहुत बड़ी एक यात्रा congress निकालने वाली थी जिसमें सचिन पायलट को जाना था, वो यात्रा टाल दी गई सिर्फ इस वजह से क्योंकि एंटी इनकम्बेंसी बहुत है, सचिन पायलट सीएम नहीं बने, जिसकी वजह से पूर्वी राजस्थान में नाराजगी है। दूसरी बात मैं आपको बताता हूं कि ये जितने भी नेता पूर्वी राजस्थान में जो जीते हैं उनके लिए भारी एंटी इनकम्बेंसी, और इस बार जब congress ने टिकट दिए हैं तो ये चेहरे बदले नहीं गए हैं, इसको लेकर बहुत नाराजगी है, स्पेशली गुर्जर और मीणाओं में। और इन दोनों का इंटैक्ट होने की वजह से ही पहली बार ऐसा हुआ था जब पूर्वी राजस्थान बहुत ही मजबूत हुआ था congress का और वहां पर भारी मतों से congress जीती थी, जिसकी बदौलत सरकार बनी थी। सचिन पायलट के दौरे ना करना, सचिन पायलट के लोगों को वहां पर तरजीह ना मिलना, सचिन पायलट वहां पर जिस तरीके से सक्रियता ना निभाना, ये कहीं ना कहीं बीजेपी को फायदे में होता दिखाई दे रहा है।
आपका आंकलन समीर जी इसमें क्या कहता है? क्या congress अपनी ही गलतियों की वजह से पूर्वी राजस्थान, जिसे जीतने की वजह से वो सत्ता में आई थी, उसमें नुकसान उठा सकती है?
बिल्कुल, मेरा आकलन है कि मनीष ने जो कहा है वो बिल्कुल ठीक कहा है कि सचिन पायलट को जिस हिसाब से नजरअंदाज किया गया पार्टी के अंदर और संगठन के अंदर, टिकट डिस्ट्रीब्यूशन में भी, मुझे लग रहा है उसका खामियाजा congress को इस बार पूर्वी राजस्थान में भुगतना पड़ेगा। पूर्वी राजस्थान में बहुजन समाज पार्टी का भी एक बड़ा वोट बैंक है। आप देखिए पिछली बार बहुजन समाज पार्टी ने वहाँ जो सीटें जीती थी वो congress में शामिल हो गए, तो फिर अशोक गहलोत की सरकार को मजबूती आई थी। इस बार मुझे लग रहा है फिर से बहुजन समाज पार्टी वहाँ चार से पाँच सीटें जीतने की स्थिति में, वहाँ पर जेजेपी का भी कैंडिडेट खड़े हुए, जेजेपी भी वहाँ पर कुछ अच्छा प्रदर्शन कर सकती है एक दो सीटों के अंदर। पूरी तरह से अगर देखा जाए तो पूर्वी राजस्थान में भारतीय जनता पार्टी बहुत अच्छा प्रदर्शन करेगी। जाट बहुल सीटें जो है वहाँ पर, इसके पहले सतीश पुनिया जो भारतीय जनता पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष है, उन्होंने उस काफ़ी पूर्वी राजस्थान का दौरा किया था और जाटों का बहुत संगठित किया था। तो मुझे लग रहा है इस बार जाट भी भारतीय जनता पार्टी के साथ जा रहे हैं और गुर्जर का एक बड़ा वोट बैंक भी भारतीय जनता पार्टी के पास जा रहा है। तो इस स्थिति में पूर्वी राजस्थान में भारतीय जनता पार्टी इस बार बहुत बेहतर प्रदर्शन करेगी।
लेकिन सतीश पुनिया के बारे में प्राची आपको एक दिलचस्प चीज़ बताऊं कि अपनी सीट उनकी बहुत मुश्किल में है और फंसी हुई सीट है।
हाँ, बहुत फंसी हुई है, बिल्कुल
और समझा जा सकता है कि जिस प्रकार से वसुंधरा राजे सिंधिया के साथ लगभग सार्वजनिक तौर पर उन्होंने तनातनी दिखाई थी, उसका खामियाजा अभी वो भुगत रहे हैं और यही केस राजेंद्र राठौड़ के साथ भी हो रहा है।
उनका पंगा।
बिल्कुल, अभी तो ऑलवेज ऑल is well होने का दावा इन दोनों ही नेताओं की तरफ से किया जा रहा है। वसुंधरा राजे के साथ दोस्ती हो गई है, ऐसी भी पिक्चर दिखाने की कोशिश की जा रही है, लेकिन ग्राउंड पर क्या मैसेज जा रहा है ये देखना बहुत दिलचस्प है और इसी पर टिका हुआ है इनका अपना चुनाव। लेकिन इन सब के बीच राहुल जी, मैं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के इंपैक्ट को आपसे आपसे समझना चाह रही हूं। जैसे पीएम शहरी इलाकों में रोड शो करेंगे और जितने एग्रेसिव वो अब चुनाव प्रचार में हुए हैं, क्या इससे सीटों में कोई उलटफेर होता है, कोई इजाफा हो सकता है भारतीय जनता पार्टी के लिहाज से?
देखिए, भारतीय जनता पार्टी और congress में चुनाव जो लड़ा जाता है वो दो डिफरेंट तरीकों से लड़ा जाता है। बीजेपी जो है पार्टी के तौर पर चुनाव लड़ती है और उसमें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी सबसे सशक्त और सबसे प्रोमिनेंट चेहरा है जिनके नाम पर वोट आते हैं। एज ए पार्टी एक ऑर्गेनाइजेशन चुनाव लड़ती है और congress में जब चुनाव लड़ा जाता है तो वहां पे इंडिविजुअल्स जो जो खड़े किए जाते हैं कैंडिडेट्स, उनका बहुत ज़्यादा महत्व होता है। मैं राजस्थान की एक और बात आपको कहूँगा, मेवाड़, ढूंढार और जो मारवाड़ है, ये तीन रीजन जो पार्टी साध लेगी वो पार्टी राजस्थान में चुनाव जो है जीत जाएगी। इसमें सबसे बड़ा चंक है 61 सीट्स एक चंक है जो कि मारवाड़ का रीजन है, 58 एक और चंक है और 40 कुछ सीटों का एक और चंक है। तो ये ये ऐसा सीधा दिखाता है कि ये जो रीजन है इसको जीतना किसी भी पार्टी के लिए बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है। और ऐसे में मैं ये भी कहूँगा कि जो राजस्थान से खबरें हैं उसमें ये भी माना जा रहा है कि इस बार राजस्थान में जो इतिहास रहा है उसके बाद जो बीजेपी का कैंपेन रहा है, खासतौर से प्रधानमंत्री का जो कैंपेन रहा है, उसके कारण बीजेपी को वहां पे काफ़ी एडवांटेज है।